नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे Hindi sahitya के चौथे चैप्टर के बारे में, जो कि बीए के 3rd semester के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। जब आप बीए के 3rd semester में होते हैं तो hindi में आपको hindi gadya के बारे में पढ़ना होता है, यानी आपका सब्जेक्ट अगर hindi है तो उसमें आप hindi gadya के बारे में जानेंगे। hindi gadya में hindi gadya का उद्भव और विकास हमने समझ लिया था, hindi कहानी का उद्भव और विकास समझा, hindi उपन्यास का उद्भव और विकास समझा, यानी ये तीन चैप्टर हो चुके हैं। चौथे चैप्टर में हम लोग hindi natak के उद्भव और विकास के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, बारीकी के साथ अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। फिर इसके बाद में आगे और भी ऐसे hindi आलोचना हो गई, hindi एकांकी हो गई, इन सभी से बनने वाले जो प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करूंगा। मैं सोच रहा था कि चैप्टर वाइज क्लासेस तो होती ही रहेंगी, इसके साथ ही साथ बीच में मैं एक, अ, मॉडल पेपर या एक रिवीजन क्लास या एक ऐसे बोले तो मैराथन क्लास अगर आप कहें तो लाने का प्रयास करूं, जिसमें सारे चैप्टर से कुछ चीज़ें हों। हालांकि चार चैप्टर तो आपके हो ही रहे हैं, बाकी और भी चैप्टर्स में प्रयास करूंगा, चैप्टर वाइज वीडियोज़ आपके होते रहेंगे, लेकिन मॉडल पेपर्स भी अदर सब्जेक्ट के भी दिए जाएँ, ठीक है, ताकि आपको ये अनुमान लगे कि पेपर आपका कैसा आने वाला है, आपकी बार लिखित पेपर कैसा आएगा, इसके बारे में मैं चर्चा करूँगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पर हम समझने का प्रयास करते हैं कि नाटक का उद्भव और विकास कैसे हुआ। आपको बता दूं ये पेड कोर्स का क्लास है, लेकिन आज ये डेमो क्लास मैं आपको दे रहा हूँ, चूँकि लगातार आप लोगों की डिमांड रहती कि सर डेमो क्लास दीजिए, एक प्रकार से बताएं आप कैसे पढ़ाते हैं, तो ये डेमो क्लास है, अ, जो है पेड कोर्स की। अगर मैं आपको बताऊं, इससे पहले तीन क्लासेस हो चुकी हैं, जिनमें दो क्लासेस आपकी ऑलरेडी यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। बाकी ये क्लास मैं आज आपको यूट्यूब पर ही दे रहा हूं, और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें और होंगी एक आध दो क्लास, वो भी मैं एक प्रकार से देने का प्रयास करूंगा। और बाकी क्लास जो होगी या इसकी पीडीएफ नोट्स जो होंगी उसके लिए या अदर सब्जेक्ट को आपको विस्तार से पढ़ने के लिए आपको Hindi sahitya ba 3rd semester का कोर्स लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप आगे चल कर के hindi से टीजीटी, पीजीटी या एक प्रकार से आप hindi से नेट जेआरएफ करना चाहते हैं, hindi से आप एमए करना चाहते हैं, ठीक है, एमए करना चाहते हैं, टीजीटी, टीजीटी, पीजीटी, ये सब एक प्रकार से मास्टर बनने की परीक्षाएं होती हैं, ठीक है। तो अगर आप इनकी परीक्षा देना चाहते हैं, आप नेट जेआरएफ की परीक्षा देना चाहते हैं, प्रोफेसर बनना चाहते हैं, देखिए टीजीटी बेसिकली कक्षा आठ तक की एक प्रकार से टीचर बनते हैं, और पीजीटी में क्या होता है, कक्षा बारह तक आपके टीचर बनते हैं। नेट जेआरएफ की अगर बात की जाए तो नेट जेआरएफ जो होता है ये एक प्रकार से प्रोफेसर बनने की अर्हता योगदान आपको देता है। तो नेट जेआरएफ की परीक्षा भी एक प्रकार से आपको क्वालिफाई करनी होती है अगर आपको प्रोफेसर बनना है। अगर आपको लेक्चरर बनता, बनना है तो टीजीटी, पीजीटी। अगर आपको एक प्रकार से वैसे सामान्य टीचर बनना है तो आपको एक प्रकार से बीएड वगैरह करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन आपको अगर प्राइमरी का टीचर बनना है कक्षा पाँच तक तो आपको बीटीसी करना पड़ेगा, यानी कि आपको डीएलएड करना पड़ेगा। तो इस तरीके से और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको समझा सकता हूँ। तो ये सारी जो जानकारी है ये आपको हमारे दूसरे चैनल को करिकुलर मास्टर पर मिलती रहती है। तो आप जो है हमारा दूसरा चैनल को करिकुलर मास्टर नाम से है, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। को करिकुलर मास्टर एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां पर आपके करियर से संबंधित तमाम प्रकार के डाउट्स आपके क्लियर करे जाते हैं। इसके साथ ही साथ वहाँ पर को करिकुलर की जो परीक्षाएँ होती हैं आपकी, जैसे जब आप 3rd semester में इस समय पढ़ ही रहे हैं तो 3rd semester में आपको human values and environmental studies के बारे में वहाँ पर पढ़ना होगा, ठीक है। 3rd semester में आपको क्या पढ़ना है, 3rd semester में आपको human values and environmental studies के बारे में जानना है, यानी मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन, ये अनिवार्य प्रश्न पत्र है। BA, bsc, bcom सभी में आपको इसको पढ़ना पढ़ना मतलब कि पढ़ना पड़ता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो hindi का जो कोर्स है इसकी अगर बात करें, hindi का जो कोर्स है कैसे आपको प्राप्त होगा, इसके लिए आपको इक्यानबे, ठीक है, इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है। क्या इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, इसी पर आपको एसएमएस करना है। इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर आपको मात्र हंड्रेड रुपीज़ खर्च करने होंगे। इसी सौ रुपये में आपको संपूर्ण कोर्स Hindi sahitya का, जिसमें hindi संपूर्ण गद्य पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा अदर सब्जेक्ट जो होंगे आपके, इसे hindi के अलावा आपके दो सब्जेक्ट और मेजर के होते हैं, प्लस में एक माइनर का सब्जेक्ट होता है और एक आपका प्लस में को करिकुलर सब्जेक्ट होता है। तो इन सभी की भी तैयारी hindi के साथ ही आपकी इसी सौ रुपये में करवा दी जाएगी, यानी कि तैयारी जो होती रहेगी, जिसमें आपको मॉडल पेपर मिलेंगे बहुत सारे, ठीक है। मॉडल पेपर के अलावा आपको एक प्रकार से, अ, जो वीडियो लेक्चर्स होंगे वो मिलेंगे चैप्टर वाइज, ठीक है। चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर के अलावा आपको यहाँ पर जो मैराथन क्लास होंगी वो भी मिलेंगी, ठीक है, मैराथन क्लास जो होंगी। इसके अलावा लाइव टेस्ट भी आपके यूट्यूब पर रखे जाएंगे। तो ये तमाम प्रकार की जानकारी आपको मिलती रहेगी लगातार। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं कोर्स में, आप आगे अपना करियर hindi में बनाना चाहते हैं या अदर सब्जेक्ट में, तो आप ज़रूर कोर्स बाई कर सकते हैं। मात्र सौ रुपये का कोर्स इसीलिए मैंने रखा ताकि हर एक गरीब से गरीब बच्चा भी सौ रुपये इकट्ठा कर सकता है और कोर्स पढ़ सकता है। इसीलिए मैंने बहुत ही कम प्राइस रखी है। आपको यहाँ पर पीडीएफ नोट्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो ये चैप्टर्स मैं पढ़ा रहा हूँ इसके पीडीएफ नोट्स जो होंगे वो भी आपको यहाँ पर एक प्रकार से मिलते रहेंगे हर एक चैप्टर के और मॉडल पेपर के। तो ये रहा एक प्रकार से कुछ जो है, अ, कोर्स से रिलेटेड चीज़ें जो मैंने आपको बताई। तो अभी एडमिशन कर लेंगे तो आगे चल करके आपको hindi में कोई कठिनाई नहीं होगी और बहुत ही बारीकी के साथ हर एक पहलुओं पर SHUKLAstudypoint के द्वारा नज़र एक प्रकार से दिलवाई जाती है, एक प्रकार से आपका ध्यान आकर्षित करवाया जाता है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कोर्स त-, तुरंत बाई करें। जितना जल्दी आप करेंगे उतना ही आपका प्रॉफिट होगा, उतना ही फ़ायदा होगा। सौ रुपये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ना कोई बहुत बड़ी रकम मैं कह रहा हूँ। लोग एक एक डेढ़ डेढ़ लाख का कोर्स पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन बीए का कोर्स आप चार पाँच हज़ार रुपये दे करके अपने कॉलेज में एडमिशन लिए हैं, एक दिन भी क्लास नहीं चलती है। लेकिन मैं अगर मात्र सौ रुपये में आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ तो आप प्लीज़ मेहनत को समझें। ये ना समझें कि shukla sir जी सौ रुपये मैं दे दूँगा तो उससे बहुत अमीर हो जाएंगे। वो सौ रुपये जो आप देंगे उसका एक प्रकार से बुक वगैरह लेनी पड़ती है, लाइट का खर्चा और तमाम प्रकार के जो भी, जो मटेरियल इकट्ठा करने पड़ते हैं उनके खर्चे और तमाम खर्चे रहते हैं। तो ये सौ रुपये बहुत कम प्राइस है लो। इसीलिए मैं एप्लीकेशन पर नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि एप्लीकेशन वाले कहते हैं ढाई सौ से नीचे कोर्स की बात ही नहीं करते थे।
और जिनमें से छः परसेंट वो रख लेते, प्लस में जीएसटी लगा देते, तो इससे आपका ही घाटा होता, आपको एक प्रकार से ज़्यादा पैसे पे करने होते। इसीलिए मैं एप्लीकेशन पर नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये बात आप ध्यान नहीं, इसीलिए मैंने ये कोर्स लॉन्च किया ताकि आप अगर गरीब हैं, चूँकि पता है मुझे कि बीए के अधिकतर बच्चे गरीब ही होते हैं, ठीक है, चूँकि मैंने भी बी बीए किया है और मैं भी गरीबता झेला हूँ खूब ज़्यादा। अब आप लोगों की कृपा है कि थोड़ा बहुत जो है रोटी पानी अच्छे तरीके से चल जाती, खाना पानी मिल जाता ठीक तरीके से। लेकिन ये जो कोर्स का पैसा रखा गया है इसीलिए रखे हैं ताकि आप ध्यान लगा करके, मन लगा करके पढ़ें। कभी-कभी क्या होता है, मैं यूट्यूब पर पढ़ाता हूँ, आप लोग बातचीत करने लगते कमेंट में, इस वजह से मैंने ये कोर्स लॉन्च किया ताकि जो बच्चे पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं वो लें, और यहाँ पर आपके डाउट सेशन भी वगैरह होते रहेंगे। तो आप कोर्स ले सकते हैं, अभी एसएमएस करें, तुरंत एसएमएस करें इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ पर, और अपना कोर्स जो है बाई करें। चले अब नाटक का उद्भव और विकास समझ लेते हैं। देखिए, हिंदी नाटकों की अगर बात की जाए, नाटक बेसिकली संस्कृत से ही आया है। कुछ लोग इसमें बड़ा एक प्रकार से दिमाग लगाते हैं और बोलते हैं पाश्चात्य जगत से आया है, तो हर चीज़ पाश्चात्य जगत से कह देना ये मेरे हिसाब से ठीक नहीं होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि पाश्चात्य जगत से, पश्चिम के देशों से कहानी आई, ये आया, दुनिया भर का हेन तेन अपना जो दिमाग लगाते हैं बहुत सारे विद्वान, मैं उनको विद्वान ही नहीं मानता हूँ, या मानता हूँ तो बहुत कम कोटि का मानता हूँ। चूँकि आपने संस्कृत नहीं पढ़ा, आप केवल अंग्रेजी साहित्य या अन्य साहित्य को पढ़ा, यूनानी साहित्य या इन्हीं को, इन्हीं सबको पढ़ा, फ्रेंच साहित्य, इन्हीं सभी से आपने बताया कि भाई यहाँ से आया, वहाँ से आया, दुनिया भर के जगह से आया, लेकिन आप संस्कृत में नहीं देखते। नाटक की उत्पत्ति संस्कृत, सबसे पहले नाटक की उत्पत्ति भारत में ही हुई है और भी संस्कृत नाटकों के माध्यम से हुई है। वेदों में पांचवा वेद कहा जाता है नाटक को। आचार्य भरत मुनि नाटक के तमाम प्रकार के पहलुओं पर चर्चा करते हैं, लेकिन जो व्यवस्थित नाटक है वो शायद नहीं था। बाद में आकर के रामायण और महाभारत काल में नाटक के बारे में मिलता है। 3rd semester में मैंने संस्कृत साहित्य में नाटक की उत्पत्ति वगैरह बताई है, तो संस्कृत वाला चैप्टर अगर आप देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगा आपका। चले, नाटक शब्द की व्युत्पत्ति नट धातु, नट जो है एक धातु है संस्कृत का, उसी से मानी जाती है, जिसका अर्थ होता है अभिनय। अभिनय माने क्या होता है? एक्टिंग करना, ठीक है। भरत मुनि के एक सूत्र के अनुसार नाटक में लोक जीवन की वृत्तियों का अनुकरण किया जाता है। तो लोक जीवन की एक प्रकार से जो चीज़ें होती हैं उन्हीं का अनुकरण करते हैं, उसी की नकल करते हैं। जो लोक जीवन में हो रही घटनाएं होती हैं उन्हीं घटनाओं का हम क्या करते हैं? नकल करते हैं, अनुकरण करते हैं। अनुकरण मतलब होता है नकल करना, उसी के जैसा करना, ठीक है, तो वही हम करते हैं। अच्छा, भरत मुनि ने नाटक में बताया कि नाटक में चारों वेदों से कुछ कुछ चीज़ें ली गई हैं, जैसे कि ऋग्वेद से साम, मतलब ऋग्वेद से पाठ लिया गया है। जो नाटक में पाठ होता है उस पाठ को कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। सामवेद से गान लिया गया है, गान, ठीक है। सामवेद से क्या लिया गया भैया? गान लिया गया है। सामवेद से गान लिया गया है। यजुर्वेद से अभिनय लिया गया है, यानी एक्टिंग जो है वो यजुर्वेद से ली गई है, ठीक है। और गाना वाना सामवेद से लिया गया, चूँकि संगीत, भारतीय संगीत शास्त्र का जनक कौन सा है? सामवेद जो है वो भारतीय संगीत शास्त्र का जनक है, यानी सारे गामा पा धा नी।
या अन्य जितने भी संगीत आज भारत में अवेलेबल हैं, भारत में हो रहे हैं, वो सारे संगीत का जन्मदाता कौन है? सामवेद है। ऋग्वेद से पाठ, सामवेद से गायन, यजुर्वेद से अभिनय यानी एक्टिंग, और अथर्ववेद से बात की जाए तो रस लिया गया। अथर्ववेद से क्या लिया गया? रस। रसस्ते असो इति रसः। और भरत मुनि कौन है? भरत मुनि जो हैं ये रस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। छह संप्रदाय बेसिकली हिंदी काव्यशास्त्र में होते हैं, संस्कृत काव्यशास्त्र में, जिसको आपको पढ़ना पड़ेगा। जिसमें पहला संप्रदाय है रस संप्रदाय, सबसे प्राचीन संप्रदाय है, यानी ऐसा संप्रदाय जो कि काव्य की आत्मा रस को मानता है, यानी कि बिना रस के एक प्रकार से काव्य अधूरा होता है। रसस्ते असो इति रसाः, ये भरत मुनि कहते हैं। भरत मुनि की एक रचना है नाट्यशास्त्र, उसमें उन्होंने बहुत ही बारीकी के साथ नाटक के बारे में बहुत ही डीपली, बहुत ही विधिवत तरीके से समझाया है। ठीक है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो छह संप्रदाय हैं जिसमें आपका रस संप्रदाय है, फिर आप देखते हैं आचार्य भामह का अलंकार संप्रदाय है, ऐसे ही आचार्य वामन आते हैं, विद्वान हैं, उनका रीति संप्रदाय है। ठीक है, ऐसे ही आप देखते हैं वक्रोक्ति संप्रदाय, ठीक है, और औचित्य संप्रदाय हो गया। ठीक है, इसके अलावा आप देखते हैं ध्वनि संप्रदाय आनंदवर्धन का। तो ऐसे ही आचार्य क्षेमेंद्र और ये सब आते हैं और सभी लोग अपने अपने हिसाब से संप्रदाय देते हैं। कुछ लोग किसको मतलब अलग अलग चीज़ों को, नाटक को मतलब आत्मा बताते हैं काव्य का या एक प्रकार से चीज़ों का। हालांकि यहाँ पर वो हमको समझना नहीं है। जब आप फिफ्थ सेमेस्टर में पहुँचेंगे तो फिफ्थ सेमेस्टर में आपको साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना पढ़ना पड़ेगा। तो साहित्य शास्त्र और हिंदी, हिंदी आलोचना में वहाँ पर हम लोग डीप में पढ़ेंगे कि आखिरकार नाटक की उत्पत्ति कैसे हुई, मतलब कि नाटक एक प्रकार से जो बने हैं, नाटक में कौन-कौन से तत्व शामिल हैं या रूपक क्या होते हैं, सब चीज़ पर चर्चा हम करेंगे वहाँ पर। ठीक है, हालांकि यहाँ पर भी चीज़ों को मैं बताने का प्रयास करूँगा। तो भारतीय नाट्यशास्त्र को, नाटक को मतलब भारतीय नाट्यशास्त्र में, भारतीय नाट्यशास्त्र क्या है? नाट्यशास्त्र एक प्रकार से एक रचना है आचार्य भरत मुनि की, जिसमें इन्होंने नाटक के बारे में बताया है। तो उसमें नाटक को पंचम वेद की संज्ञा दी गई है। किसने दिया है नाटक को पंचम वेद? किसने कहा? आचार्य भरत मुनि ने कहा। कौन है? रस संप्रदाय के प्रणेता हैं, नाट्यशास्त्र के एक प्रकार से रचयिता हैं। क्लियर? पंचम वेद इसलिए कहा चूंकि चारों वेदों से कुछ कुछ चीज़ें मिला करके और एक, एक नए प्रकार के एक प्रकार से स्ट्रक्चर का निर्माण किया गया, स्वरूप के निर्माण किया गया, वो बना नाटक। ठीक है, और कहा जाता है कि इसका निर्माण स्वयं ब्रह्मा ने किया था नाटक का, ऐसा माना जाता है। ठीक है, नाटक एक रंगमंचीय विधा है। रंगमंचीय विधा का मतलब क्या होता है? यानी नाटक जो होता है मात्र इसको पढ़ लेने से चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, नाटक का मंचन किया जाता है। मंचन का मतलब क्या होता है? इसे एक मंच होता है, उसमें पर्दा लगा होता है और एक प्रकार से वहाँ पर लोग अभिनय करते हैं, यानी जो किरदार में होते हैं वो अपना किरदार निभाते हैं। उनकी वेशभूषा, उनका अभिनय की कला, उनका एक प्रकार से अभिनेता, ये सब एक प्रकार से उनका डायलॉग, डायलॉग डिलीवरी कैसे करनी है, किसको कौन से पात्र में सजाना है, किसको कैसे एक प्रकार से एक्टिंग करना है, सारी चीज़ें वहाँ पर। जैसे एक मूवी आप देखते हैं तो मूवी में आप एक प्रकार से एक कहानी आप पढ़ते हैं, लेकिन मूवी जब आप उसको देखते हैं तो कथा भी आपको समझ में आती है और सामने आपके पर्दे पर चीज़ें दिखाई भी दे रही होती है कि भाई फलाने करेक्टर का एक प्रकार से जो काम है वो ऐसा कर रहा है, उसका वेशभूषा ऐसी। तो नाटक का सीधा सीधा मतलब है कि नाटक एक रंगमंचीय विधा है।
डॉक्टर श्याम सुंदर दास Hindi sahitya के बड़े ज़बरदस्त आलोचक रहे हैं। इन्होंने कहा कि इसमें लोक परलोक की घटित अपघटित या अघटित घटनाओं का दृश्य दिखाने का आयोजन किया जाता है। किसमें? नाटक में लोक यानी कि इस लोक की, यानी कि पृथ्वी लोक की, और परलोक, परलोक मतलब दूसरे लोक की, जैसे कि स्वर्गलोक या अन्य लोक की भी घटित और अघटित, यानी ऐसी घटनाएं जो घट चुकी हैं या ऐसी घटनाएं जो अभी घटी नहीं हैं, तो उन दोनों घटनाओं का दृश्य दिखाने का आयोजन या प्रायोजन या एक प्रकार से प्लानिंग करी जाती है नाटक में। और इस कार्य के लिए अभिनय यानी कि एक्टिंग की सहायता ली जाती है। तो इस तरीके से नाटक किया जाता है, ऐसा डॉक्टर श्याम सुंदर दास जो Hindi के बड़े आलोचक माने जाते हैं उन्होंने कहा। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो hindi natak के मूल स्रोत की अगर बात की जाए तो वो एक प्रकार से संस्कृत के नाटक ही हैं, यानी hindi नाटकों की उत्पत्ति जो हुई है ये संस्कृत के नाटक से ही हुई है। संस्कृत जो भाषा है सबसे प्राचीन भाषा है। भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम। भाषाओं में मुख्य मधुर और देववाणी कही जाती है संस्कृत। इसमें काव्य मधुर हैं, इसके छंद मधुर हैं, सब कुछ अच्छी चीज़ें हैं। संस्कृत के बाद में कौन सी भाषा आती है? पाली। संस्कृत के बाद में पाली, पाली के बाद में प्राकृत भाषा आती है, प्राकृत के बाद में अपभ्रंश भाषा आती है, और अपभ्रंश के बाद में आती है Hindi. ठीक है, तो अपभ्रंश भाषाओं से होती हुई प्राचीन नाटक परंपरा जो है पहले संस्कृत से शुरू होती है, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, और उसके बाद में अपभ्रंश के बाद में चूँकि Hindi भाषा का विकास हुआ तो Hindi में एक प्रकार से नाटक बाद में आई। ठीक है, प्रारंभ में पूर्ववर्ती नाटकों का Hindi में अनुवाद हुआ, यानी कि जो संस्कृत के या पाली के या प्राकृत या अपभ्रंश के नाटक थे उनका शुरुआत में Hindi में अनुवाद किया गया और फिर बाद में मौलिक लेखन प्रारंभ हुआ। मौलिक लेखन का मतलब होता है कि खुद से, यानी अपनी कोई रचना, कोई अनुवादिक रचना या अनु, अनु मतलब कि अनुवादिक रचना या एक प्रकार से ऐसी रचना ना हो जो दूसरे भाषा से हमने उसको अनुवाद किया हो। ठीक है, मौलिक रचना मतलब कि खुद की रचना, पर्सनल रचना, कोई कोई कॉपीराइट ना हो। Hindi में प्रारंभिक अवस्था के नाटक अंग्रेजी, बांग्ला, फारसी रंगमंच से भी बहुत अधिक प्रभावित है। मतलब कि संस्कृत से प्रभावित होने के बजाय ये लोग अंग्रेजी, बंगला और फारसी से भी थोड़े बहुत प्रभावित रहे हैं, ऐसा कह सकते हैं। ठीक है, भारतेंदु जी अगर बात की तो hindi नाटकों के प्रणेता माने जाते हैं। भारतेंदु के अनुसार विशुद्ध नाटक रीति का ध्यान रख करके Hindi का सर्वप्रथम मौलिक नाटक जो है वो नहुस है। उनके पिता थे, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के पिता का नाम था गोपाल चंद गिरधर दास। गोपाल चंद गिरधर दास जो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के पिता हैं, उन्हीं की रचना है नहुस। नहुस नाम का एक नाटक है। ये एक प्रकार से सबसे पहले Hindi sahitya में एक मौलिक नाटक है जो कि प्रेमचंद, जो मुंशी प्रेमचंद जी हैं, सॉरी मुंशी प्रेमचंद बोला, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, इनके पिताजी गोपाल चंद गिरधर दास, उनके द्वारा लिखा गया था अठारह सौ उनसठ ईस्वी में। ठीक है, क्लियर। काठमांडू में कृष्ण चरितोपाख्यान नाटक की प्राप्ति हुई, जो कि भागवत पुराण के दसम स्कंद की कथा पर आधारित है। भागवत पुराण जो एक प्रकार से श्रीमद् भगवत पुराण है, उसका दसवां स्कंध जो है उसी की कथा पर आधारित है। दसम स्कंध भगवान श्री कृष्ण के बारे में बताता है, उनकी बाल लीलाओं के बारे में। तो कृष्ण चरितोपाख्यान जो है ये काठमांडू जो नेपाल की राजधानी है वहाँ से एक प्रकार से मिला है एक नाटक कृष्ण चरितोपाख्यान। महाराज विश्वनाथ सिंह के द्वारा लिखा गया नाटक आनंद रघुनंदन, जो कि 1700 ईस्वी में लिखा गया है। ये नाटक की रचना के शास्त्रीय नियमों को अपनाया गया इस रचना में, आनंद रघुनंदन में महाराजा विश्वनाथ सिंह की रचना है। परंतु कालांतर में, यानी समय, कालांतर मतलब होता है काल, काल माने समय, आंतर माने समय बीतने के बाद, तो कालांतर में वह हिंदी नाटक के विकास को दिशा नहीं दे पाया। यानी हिंदी नाटकों की परंपरा में अगर देखें तो उतना एक प्रकार से ज़बरदस्त तरीके से चीज़ें नहीं आई। तो भारतेंदु जी ये इस प्रकार से नाटकों का विवरण कुछ अपने ग्रंथों में देते हैं। इसके बाद में आते हैं हिंदी के सबसे ज़बरदस्त आलोचक, सबसे बड़े आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं कि विलक्षण बात यह है कि आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा, आधुनिक गद्य साहित्य की जो परंपरा रही है उसका प्रवर्तन नाटकों से ही हुआ है। क्योंकि 1850 के बाद में आप देखते हैं कहानियों का विकास तो जाकर के 20वीं शताब्दी में हुआ, यानी कि 1901, 1902, 1903 से शुरू हुई कहानियाँ। लेकिन नाटक जो थे वो एक प्रकार से 18वीं शताब्दी से ही आप मान सकते हैं शुरू हो चुके थे। मतलब 18वीं शताब्दी या आप मान सकते हैं, हाँ 18वीं शताब्दी ही मान सकते हैं, ठीक है। 1700 के बाद से ही नाटकों की परंपरा शुरू हुई अलग-अलग भाषाओं में। लेकिन हिंदी में अगर बात की तो 19वीं शताब्दी में नाटक के प्रारंभ के पुट आपको देखने को मिलते हैं। और बेसिकली भारतेंदु से पहले नाटक के नाम दो चार ग्रंथ ब्रज भाषा में लिखे गए थे, यानी कि नाटकों के नाम पर या नाटक के रूप में एक प्रकार दो तीन नाटक अन्य ग्रंथों में ब्रज भाषा वगैरह में लिखे गए थे। उसमें विश्वनाथ सिंह का आनंद रघुनंदन को छोड़ करके किसी में नाटक तत्व नहीं है, मतलब कि नाटक के तत्वों का समावेश नहीं है, इसलिए उसको स्वीकार नहीं करते। कुछ समीक्षकों ने हिंदी नाट्य साहित्य का उद्भव और विकास 19वीं शताब्दी स्वीकार किया है, किंतु डॉक्टर दशरथ ओझा ने अपने महत्वपूर्ण अनुसंधान यानी रिसर्च के द्वारा यह माना कि नाटक का उद्भव और विकास 13वीं शताब्दी में ही हो चुका था। डॉक्टर ओझा के मतानुसार हिंदी का सर्वप्रथम नाटक है गय कुमार रास। गय कुमार रास जिसका लेखन काल बारह सौ नवासी विक्रमी है, विक्रम का संवत। इसी क्रम में उन्होंने हिंदी नाटकों की परंपरा का उदय तेरहवीं शताब्दी माना। संदेश रासक जो है उसी से, संदेश रासक जो है ये भी एक नाटक है, इसके द्वारा माना। इसमें नाटकीय तत्वों का समावेश भी मिलता है बिल्कुल संदेश रासक में। हालांकि ये जो नाटक की परंपरा वर्तमान में है या नाटक की जो विशेषताएं वर्तमान में नाटक में देखने को मिलती हैं वो विशेषताएं आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेंगी, इस दृष्टि से इसको भी माना नहीं गया।
तो यही रही हिंदी नाटकों का एक प्रकार से परंपरा, हिंदी नाटक का उद्भव। हिंदी नाट्य साहित्य के विकासात्मक अध्ययन हेतु उसे निम्न कालों में विभक्त किया जा सकता है। आइए जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला जो है पूर्व भारतेंदु युगीन नाटक। चूँकि भारतेंदु जी जो थे वो नाटकों के जनक माने जाते हैं, ठीक है। हिंदी में नाटकों के एक प्रकार से जो नाटकों में सबसे बड़ा नाम आता है वो भारतेंदु जी का नाम आता है, चूँकि भारतेंदु जी ने एक प्रकार से मौलिक नाटकों का प्रारंभ किया और ज़बरदस्त नाटकों की रचना करी। तो भारतेंदु युग से पहले भी या भारतेंदु जी से पहले भी नाटक लिखे जा रहे थे। तो भारतेंदु जी को चूँकि हम केंद्र में मानते हैं इसलिए भारतेंदु पूर्व, भारतेंदु बाद में ऐसे बोलेंगे। तो पूर्व भारतेंदु युग यानी भारतेंदु युग से पहले, ठीक है, उस दौरान भारतेंदु युग मतलब पूर्व भारतेंदु युगीन हिंदी नाटक, उसके बारे में समझेंगे। दूसरा भारतेंदु युगीन हिंदी नाटक यानी भारतेंदु जी के समय में हिंदी में नाटक का सृजन कैसे हो रहा था, ठीक है। इसके अलावा तो आपको मैं क्या समझा रहा था भाई, मैं ये बता रहा था कि हिंदी नाटकों की जो परंपरा रही है या हिंदी नाटकों का जो विकास यात्रा रही है उसको हम कई तरीके से जान सकते हैं। तो पहला हमने क्या बताया, पूर्व भारतेंदु युगीन यानी हिंदी भारतेंदु जी से पहले जो नाटक लिखे जा रहे थे वो। दूसरे भारतेंदु युग में जो नाटक लिखे जा रहे थे, भारतेंदु युग बेसिकली 1850 से मान सकते हैं 1900 ईस्वी का समय जो रहा ये भारतेंदु युग का समय माना जाता है, ठीक है। इससे पहले यानी कि आप जिससे पहले जब भी शुरुआत हुई यानी कि शुरुआती दौर से लेकर के और 1850 तक पूर्व भारतेंदु युगीन नाटक रख सकते हैं। तीसरा जो परंपरा नाटक की रही द्विवेदी युगीन हिंदी नाटक। द्विवेदी युग कब से कब तक, 1900 ईस्वी से लेकर के 1920 ईस्वी तक या 1918 ईस्वी तक का समयकाल द्विवेदी युग का समय माना जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर द्विवेदी युग का सूत्रपात हुआ। चौथा है प्रसाद युगीन हिंदी नाटक, यानी प्रसाद युग कब से कब तक मान सकते हैं आप, जो छायावाद है उसी को प्रसाद युग भी आप कह सकते हैं। 1920 से 1937 तक या 1936 तक का समयकाल आप मान सकते हैं। पांचवा है प्रसादोत्तर युगीन नाटक, यानी प्रसादोत्तर प्रसादोत्तर युगीन नाटक मतलब 1936 से लेकर के 1947 तक का जो समय है ये आप मान सकते हो, ठीक है। इसके बाद में स्वतंत्रोत्तर युगीन नाटक यानी स्वतंत्रता के बाद 1947 से लेकर के और अब तक के जो नाटक हैं उनको आप इसमें रख सकते हैं, ठीक है। तो ये कालक्रम भी आप लिख सकते हैं अगर लिखना चाहें तो, ठीक है। हालांकि का, कालक्रम उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप अगर लिखना चाहें तो यह समझने के लिए अपने जो है ज्ञात चीज़ों को जानने के लिए आप इसको लिख सकते हैं। स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेकर के आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। तो ये एक प्रकार से कुछ नाटकों की परंपरा को हम समझेंगे। तो सबसे पहले आइए जानते हैं पूर्व भारतीय युगीन नाटक में कौन-कौन से नाटककार रहे हैं और कौन-कौन से नाटकों की रचना हुई है जिनको हमको जानना चाहिए, ठीक है। आइए जानने का प्रयास करते हैं। फिर इसके बाद में एक एक करके हम छइयों एक प्रकार से परंपरा को जान लेंगे, छइयों कालों के बारे में समझ लेंगे। देखिए, पहला पूर्व भारतेंदु युगीन हिंदी नाटक। सत्रहवीं शताब्दी से ही हिंदी नाटकों की रचना होने लगी थी, किंतु इनमें नाटक के तत्वों का पूर्णतः अभाव था। अभाव माने कमी थी। किसके तत्वों की अभाव की कमी थी भैया? नाटक के जो तत्व होते हैं उन तत्वों की कमी थी, यानी अभिनेता की कमी हो गई या अन्य जो नाटक के तत्व हैं उनकी कमी हो गई।
देवकृत, देव एक विद्वान है, उनकी रचना है मतलब देव माया प्रपंच। देव माया प्रपंच जो है ब्रजवासी दास, मतलब ये देव माया प्रपंच एक नाटक है। इसके अलावा ब्रजवासी दास के द्वारा लिखित रचना प्रबंध चंद्रोदय। बनारसी दास एक विद्वान है, उनके द्वारा समय सागर लिखा, समय सार लिखा गया। ये सब नाटक श्रृंगार काल में ही लिखे गए हैं। श्रृंगार का मतलब कि ये सब रीतिकाल के नाटक हैं। देव जो कि प्रकार से विद्वान है, आप जानते हैं देव के बारे में कभी भी है। देव माया प्रपंच लिखा उन्होंने। बनारसी मतलब ब्रजवासी दास एक विद्वान है, इन्होंने प्रबंध चंद्रोदय नाम का नाटक लिखा। बनारसी दास जी ने समयसार नाम का नाटक लिखा। तो ये सब रीतिकाल के ही नाटक हैं। श्रृंगार काल मतलब रीतिकाल, परंतु इनकी गणना नाट्य साहित्य के अंतर्गत नहीं की जाती, क्योंकि इनमें नाट्य तत्वों का अभाव है, कमी है। ठीक है। निवाज एक विद्वान है, इनकी रचना है शाकुंतला। हृदय राम एक विद्वान है, इनकी रचना है हनुमानाटक। प्राणचंद चौहान जी की रचना है रामायण महानाटक। ठीक है, इन नाटकों में भी नाटक के तत्वों का अभाव है, इसीलिए इसको भी हिंदी की परंपरा में नहीं रखते हैं। लेकिन हाँ, ये नाटकों की श्रेणी में आते हैं, कुछ कमियां जरूर रही, लेकिन सारी कमियां मतलब जितनी भी कमियां हैं उतनी नहीं है। भारतेंदु के पूर्व केवल दो ही मौलिक नाटक की रचना हुई है, जिनमें पहला रचना जो है वो रीवा एक क्षेत्र है, उस रेवा रीवा पर एक राजा थे, शासन कर रहे थे, उनका नाम था विश्वनाथ सिंह। ठीक है, जो रीवा नरेश थे महाराजा विश्वनाथ सिंह, उनकी रचना है आनंद रघुनंदन। और दूसरा रचना है भारतेंदु के पिता गिरधर दास यानी गोपाल चंद गिरधर दास की रचना नहुस। तो नहुस और आनंद रघुनंदन ये दो नाटक ऐसे हैं जो कि एक प्रकार से मौलिक नाटक हैं और जिनमें नाटक के तत्वों की एक प्रकार से प्रचुरता है, नाटक के तत्वों की पूर्णता है। उन नाटकों के बारे में यहाँ पर चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। उचित ढंग से इनका संरक्षण हो पाया है। इतना तो मानना ही पड़ेगा कि गिरधर दास यानी गोपाल चंद जो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के पिताजी हैं, उनके नाट्य लेखन में जो मौलिकता थी वह पूर्ण रूप से हरिश्चंद्र में दृष्टिगोचर होती है, यानी हरिश्चंद्र में भी वही नाटक के तत्व आपको दिखाई पड़ेंगे जो उनके पिता गोपाल दास गिरधर मतलब गोपाल चंद गिरधर दास में आपको दिखाई पड़ती थी। ठीक है, तो ये एक प्रकार से भारतेंदु से पूर्व जो नाटक लिखे गए हैं वो बस नाम मात्र के नाटक थे, उनमें नाटकीय तत्वों का अभाव था, जिनमें दो मौलिक नाटक हैं, एक आनंद रघुनंदन जो रीवा नरेश के द्वारा लिखी गई विश्वनाथ सिंह के द्वारा, और दूसरा नाटक है जो कि एक प्रकार से नहुस है जो कि भारतेंदु जी के पिता गोपाल चंद गिरधर दास ने लिखा। ठीक है, अब इसके बाद में दूसरा जो नाटकीय परंपरा रही है वो रही भारतेंदु युगीन hindi natak. भारतेंदु जी के समय में नाटकों का एक प्रकार से उद्भव एक प्रकार से होता है और भारतेंदु युग से नाटकों की एक प्रकार से नाटकीय तत्वों की प्रचुरता के साथ नाटक आगे बढ़ते हैं। ठीक है, भारतेंदु को हिंदी का प्रथम नाटककार माना जाता है या माना गया है। इन्होंने जहां एक ओर जनसामान्य के अंतर्गत या अंतर्मन में राष्ट्रीय भावना को जागृत किया, वहीं दूसरी ओर सामाजिक और धार्मिक जागरूकता का संदेश भी दिया। क्योंकि जब एक प्रकार से भारतेंदु हरिश्चंद्र आते हैं तब तक आप देखते हैं कि भारत, भारतीय राजनीति में भी एक प्रकार से थोड़ा-थोड़ा राष्ट्रवाद की भावना पनपने लगती है, लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना आने लगती है। उस दौरान के नाटक लिखे गए, चूँकि सामाजिक और राजनीतिक जो चीज़ें होती हैं वो प्रभावित करती हैं कविताओं को या जनता को या कवियों को या लेखकों को। ठीक है, भारतेंदु के बारे में गणपति चंद्रगुप्त एक विद्वान हैं, उन्होंने कहा कि यदि हम एक ऐसा नाटककार ढूंढें जिसे नाट्यशास्त्र के गंभीर अध्ययन के आधार पर नाट्य कला की सैद्धांतिक आलोचना लिखी हो, जिसने प्राचीन एवं नवीन स्वदेशी और विदेशी नाटकों का अध्ययन और अनुवाद किया हो, जिसने व्यक्तिक, सामाजिक और राष्ट्रीय समस्याओं को लेकर के अनेक पौराणिक, ऐतिहासिक और मौलिक नाटकों की रचना की हो, जिसने नाटकों की रचना ही नहीं अपितु उन्हें रंगमंच पर खेल कर भी दिखाया हो, तो इन सब विशेषताओं से संपन्न एक ही नाटककार हैं हिंदी में। एक मतलब नाटककार हिंदी में ही नहीं बल्कि उस दौरान आप देखेंगे समस्त विश्व में एक प्रकार से समस्त विश्व साहित्य में केवल दो चार नाटककार ऐसे मिलेंगे जिन्होंने एक प्रकार से जिनमें ऐसी क्वालिटियाँ थीं, और उन सब में भारतेंदु का स्थान सबसे ऊंचा होगा, ऐसा इन्होंने कहा। ठीक है, यानी भारतेंदु जी ना केवल नाटकों का रचना करते थे बल्कि उसको मंचन करके भी दिखा देते थे। ऐसे थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। उनमें तमाम प्रकार की विशेषताएं थी। भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर यूं ही पचास वर्षों का हिंदी में एक प्रकार समय काल नहीं रखा गया, चूँकि भारतेंदु युग बड़े विद्वान, मतलब भारतेंदु जी बड़े विद्वान आदमी थे। उनके नाम पर चूँकि युग, युग प्रवर्तक उनको इसलिए कहते हैं चूँकि युगों में एक प्रकार से रहे हैं, कई युगों का नाम उनके मतलब भारतेंदु युग के नाम से जाना जाता है, भारतेंदु युग उन्हीं के नाम से जाना जाता है। भारतेंदु ने अपने पूर्व के समय की सभी समस्त नाट्य परंपराओं में युगानुरूप संशोधन के साथ नाट्य परंपराओं को आत्मसात भी किया। भारतेंदु के पूर्व नाटकों की विषय वस्तु जो सीमित थे उन्हें उन्होंने तोड़ दिया। इस युग में लाला श्रीनिवास रचना एक बड़े विद्वान आदमी है। लाला श्रीनिवास एक प्रकार से इनकी अगर बात की जाए, लाला श्रीनिवास दास, इनकी रचना है प्रहलाद चरित्र, ये भी एक नाटक है बड़ा फेमस। तप्त संवरण भी नाटक इन्हीं का है। रणधीर प्रेम मोहिनी और संयोगिता स्वयंवर, ये नाटक जो इन्होंने लिखे बड़े ज़बरदस्त नाटक हैं लाला श्रीनिवास दास के, और ये भी एक अच्छे नाटककार है, भारतेंदु युग के नाटककार है लाला श्रीनिवास दास। ऑब्जेक्टिव में या अति लघुत्तरीय में आपसे प्रश्न पूछा जाता रहा कि भारतेंदु युग के किन्हीं तीन नाटककारों के नाम लिखें, चार नाटककारों के नाम लिखें, ऐसे प्रश्न आपसे पूछते हैं। तो लाला श्रीनिवास दास उनमें पहला होगा, प्रताप नारायण मिश्र दूसरा होगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र स्वयं होंगे तीसरे। इसके अलावा और भी नाटककार इसमें आपको मिलेंगे। ठीक है, ये नाटक लिखे। पंडित प्रताप नारायण मिश्रा ने कलिकौतुक, कली प्रभाव, जुआरी खुआरी, हठी हमीर, ये सब नाटक लिखा पंडित प्रताप नारायण मिश्रा जी ने। इस तरीके से यहाँ के ये नाटककार रहे हैं भारतेंदु युग के। इस युग में सामाजिक और राजनीतिक, इस युग में आप देखते हैं सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण नाटक, व्यंग और प्रहसन भी लिखे गए, यानी कि जो व्यंग या प्रहसन होते हैं एक प्रकार से वो हंसने के लिए या व्यंग के रूप में लिखे जाते हैं। तीक्ष्ण प्रहार किसी पर किया जाता है व्यंग के माध्यम से। सामाजिक कुरीतियों पर व्यंग किया गया है। भारतेंदु का प्रेम जोगनी एक नाटक है। राधा कृष्णदास का एक नाटक है दुखनी बाला। प्रताप नारायण मिश्रा जी का एक नाटक है गो संकट। ये सब प्रमुख नाटक हैं जो कि एक प्रकार से सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण नाटक हैं और व्यंग और प्रहसन के माध्यम से लिखे गए हैं।
भारतेंदु के रचना है भारत दुर्दशा, ठीक है। भारत दुर्दशा में कहते हैं कि हा हा भारत दुर्दशा आई, मतलब कि क्या थे क्या होंगे अभी, आओ मिलकर विचारे समस्याएं सभी। भारत दुर्दशा नाटक हो गया, अंधेर नगरी नाम का नाटक हो गया, भारतेंदु हरिश्चंद्र का ही नाटक है। तो इन नाटक में दयनीय भारत के अनेक चित्र आपको भारत दुर्दशा में मिलेंगे। भारतेंदु युग में दैवीय और पौराणिक पात्रों में कमी की गई और उनके स्थान पर मानव पात्रों का सर्जन किया गया, यानी कि जो दैवीय पात्र नाटकों में ले लिए जाते थे उनको एक प्रकार से थोड़ा बहुत कम किया गया और उनमें मानवीय पात्रों का सृजन किया गया, उनमें मानवीय पात्रों को रखा गया। नाटकों का संबंध मानव जीवन से स्थापित करने का श्रेय जाता है तो किसी को तो भारतेंदु युगीन नाटककारों को जाता है, जिनमें भारतेंदु जी, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी और इसके अलावा पंडित प्रताप नारायण मिश्रा जी हो गए, ठीक है, इसके अलावा राधा कृष्ण दास जी हो गए और जो है आ, आ, क्या नाम है, लाला श्रीनिवास दास हो गए, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। इन नाटककारों में ब्रजभाषा के स्थान पर खड़ी बोली और पद्यात्मक भाषा के स्थान पर गद्यात्मक भाषा का प्रयोग किया। यानी अभी तक इससे पहले जो नाटक लिखे जा रहे थे वो गद्य में नहीं बल्कि पद्य में लिखे जा रहे थे और ब्रज भाषा में ही लिखे जा रहे थे। लेकिन भारतेंदु युग में आते आते जो नाटक जो लिखे जाने लगे वो खड़ी बोली में एक प्रकार से नाटक लिखे जाने लगे। कविताओं का एक प्रकार से जो भाषा रही अभी भी ब्रज भाषा थी भारतेंदु युग में, लेकिन जो एक प्रकार से गद्य लिखे जा रहे थे वो एक प्रकार से खड़ी बोली में यहाँ पर लिखे जा रहे थे। यानी खड़ी बोली का विकास भी यहाँ पर धीरे धीरे अपनी एक प्रकार से खड़ी बोली का विकास भी हो रहा था धीरे धीरे, ठीक है। आगे देखेंगे, तीसरा काल है द्विवेदी युगीन। द्विवेदी युगीन hindi natak की अगर बात की जाए तो इस युग में मध्यवर्ग की वृद्धि के कारण नाटककारों का संबंध सामान्य जनजीवन से टूट गया। इस युग के नाटकों पर सांस्कृतिक और राजनीतिक आंदोलनों का प्रभाव पड़ा। महावीर प्रसाद द्विवेदी शैली और भाषा में परिष्कार और परिमार्जन करने में ही अपने आप को निगमन निमग्न किए रहे। मतलब भारतेंदु, मतलब जो द्विवेदी युगीन नाटक है बेसिकली ये भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटक जो लिखे गए हैं उनमें और थोड़ा सा विशेषताओं को अगर इंक्लूड कर दें या भाषा की शुद्धता, भाषा का परिमार्जन ऐड कर दें तो उसके बाद में निकल करके सामने आता है। यानी भारतेंदु युग में जो कमियां वाक की पटुता को लेकर के या भाषा को लेकर के रहीं, वो कमियां आप देखेंगे कि द्विवेदी युग में दूर हो गई। चूँकि द्विवेदी युग में नगरी प्रचारणी सभा, सॉरी क्या नाम है इसका, सरस्वती पात्रिका एक निकलती थी जिसका संपादन किया करते थे पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी बहुत बड़े विद्वान आदमी थे। उनके यहाँ पर जब कोई रचना प्रकाशित होने को आती थी सरस्वती पात्रिका से, तो उस रचना को पहले पढ़ते थे, उसमें जो कमियाँ होती थी उस कमियों को बताते थे उस व्यक्ति को, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे आप ये देखें कि जो एक प्रकार से भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटकों में जो भाषा को लेकर के या जो खड़ी बोली में इन्होंने अभी तक नाटक लिखे, उनमें जो थोड़ी बहुत कमियाँ रह रही थी भाषा को लेकर के, वो कमियाँ आकर के खड़ी बोली में एक प्रकार से शुद्ध खड़ी बोली में एक प्रकार से भाषा का चूँकि परिमार्जन हुआ, शैली विशेष करके शैली और भाषा को लेकर के बड़ा ध्यान दिया महावीर प्रसाद द्विवेदी ने।
इन्होंने नाट्य लेखन पर विशेष जोर नहीं दिया भारतेंदु हरिश्चंद्र, इसी कारण से इस युग में नाटकों की विशेष रूप से उन्नति नहीं हो पाई। यहाँ पर कहानी और निबंध बहुत अधिक मात्रा में लिखेंगे। भारतेंदु युग के उपरांत प्रसाद युग में ही hindi natak पूर्णता को प्राप्त कर पाता है। प्रसाद युग में जब आप देखेंगे नाटक को तो प्रसाद जी तो नंबर एक पर है ही। द्विवेदी युग में नाटकों पर विशेष ध्यान नहीं दिया गया। इस युग में ऐतिहासिक नाटकों की रचना बहुतायत मात्रा में हुई। ऐतिहासिक नाटकों का मंचन उतना अच्छे तरीके से नहीं कर पाया जाता है। जगन्नाथ जगन्नाथ चतुर्वेदी की रचना है तुलसीदास। वियोगी हरि एक विद्वान है, कवि लेखक है, उनकी रचना है प्रबुद्ध यामुने। मिश्र बंधुओं की रचना है शिवाजी। माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है कृष्णा कृष्ण अर्जुन युद्ध, ठीक है। ये सब इसी प्रकार के नाटक हैं जो कि ऐतिहासिक नाटक है, जिनका मंचन जो है कहीं ना कहीं पे थोड़ा सा जटिल काम लगने लगता है। इसीलिए ऐतिहासिक नाटकों के एक प्रकार से जो आप देखते हैं ऐतिहासिक नाटककार खास करके रहे हैं आचार्य, सॉरी क्या नाम है, जयशंकर प्रसाद जी। जयशंकर प्रसाद के नाटकों का मंचन करने में बड़ी कठिनाई भी होती है लोगों को, क्योंकि इतिहास में युद्ध हो रहा था, युद्ध उतने छोटे से मंच पे कैसे व्यक्ति करेगा? छोटा युद्ध तो हो जाएगा लेकिन बड़ा युद्ध नहीं कर पाएगा, या ऐसे ऐसी जगहों का सृजन होता है कि उसको नहीं कर पाता है। इस युग में यानी द्विवेदी युग में अनेक अनुदित नाटक देखने को मिलते हैं। बांग्ला और अंग्रेजी के जो नाटक हैं उनका अनुवाद हिंदी में किया गया बहुत सारे विद्वानों के द्वारा। बांग्ला के जो उत्कृष्ट नाटक थे उनका अनुवाद पंडित रूपनारायण पांडे जी ने किया। शेक्सपियर के नाटकों का अनुवाद गोपीनाथ पंडित जी ने किया। तो गोपीनाथ पंडित इन्होंने जो शेक्सपियर के नाटक थे अंग्रेजी के उनका अनुवाद किया, और जो बंगला के उत्कृष्ट नाटक थे उनका अनुवाद रूपनारायण पांडे जी ने किया हिंदी में, ठीक है। तो अनु अनुदित नाटक जरूर इसमें उच्च क्वालिटी के मिलते हैं, लेकिन मौलिक नाटक जो कि प्रकार से आ, मिलते हैं लेकिन वो ऐतिहासिक नाटकों की धरातल से हैं, बाकी नाटक की जो विशेषताएं अन्य हैं उसको फॉलो नहीं करते हैं। द्विवेदी युग के पूर्व नाट्य प्रवृत्तियों का विकास हुआ। नाटकों में पद्यात्मकता घटने लगी और गद्य की भाषा में तत्सम शब्दों की बहुलता के कारण से निखार आता गया, ठीक है। यानी कि द्विवेदी युग नाटकीय या नाटक के दृष्टिकोण से अगर देखें तो उतना सफल नहीं रहा, लेकिन फिर भी भाषा और शैली को लेकर के द्विवेदी युग में बहुत काम हुआ, जिसकी वजह से जो प्रसाद युग के नाटक हैं उनमें एक प्रकार से अन्य मतलब एक अलग टाइप की लचक और अलग टाइप की एक प्रकार से ज़बरदस्त चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। चौथी परंपरा प्रसाद युगीन hindi natak. प्रसाद युग को hindi natak का स्वर्णयुग कहा जा सकता है। प्रसाद जी ने अपने नाटकों में भारतीय इतिहास के स्वर्णयुग गुप्तकाल को विषय वस्तु के रूप में चुना है। इनके नाटकों में स्वाभिमान, स्वदेश स्वदेश भक्ति मतलब कि स्वदेश स्वदेश अभिमान, जातीय गौरव, इन सभी को मर्मस्पर्शी अभिव्यक्ति मिली है। यानी जो जयशंकर प्रसाद है ये एक प्रकार से नाटकों को आगे बढ़ाने का बेड़ा अपने कंधों पर लेते हैं। जयशंकर प्रसाद एक बहुत बड़े विद्वान आदमी थे। उनकी रचना आप देखेंगे कामायनी से लेकर के जो कविताएं लिखी हैं वो भी उच्च क्वालिटी की हैं, और जो गद्य में चीज़ें लिखी, चाहे उपन्यास हो, चाहे कहानियाँ हो, चाहे इनके नाटक हों, सारी की सारी क्वालिटी ज़बरदस्त रही है। प्रसाद के नाटकों की भाषा संस्कृतनिष्ठ हिंदी है, जिसको आसानी से समझना पाठकों के लिए दुरूह होता है, यानी कि जब आप प्रसाद के नाटकों को पढ़ेंगे थोड़ा आपको जटिल लगेंगे, कठिन लगेंगे। सामान्यतः उनके नाटक रंगमंच के अनुकूल नहीं है, यानी कि रंगमंच पर उनको आप मंचन करें, अगर सोचें ऐसा कि प्रसाद के नाटकों को करें तो वो आप थोड़ा सा नहीं कर पाएंगे। उनमें गीतों की अधिकता आपको मिलेगी प्रसाद के नाटकों में। संवादों का असंतुलित रूप से लंबा और छोटा होना, यानी कि जो संवाद या डायलॉग जो होते हैं वो एक प्रकार से कभी-कभी डायलॉग बहुत लंबे लंबे हो जाते हैं। डायलॉग, छोटे डायलॉग तो एक प्रकार से मंचन करते वक्त तो ठीक लगते हैं, लेकिन जब आप बड़े डायलॉग की बात करते हो तो डायलॉग जो बोलने वाला होता है भूल भी जाता है, इसलिए मंचन उतना संभव नहीं हो पाता इनके नाटकों का। ठीक है, भाषागत क्लिष्टता भी, यानी भाषा भी इनकी जटिल है, तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया है। तो कुछ दोष हैं जिसके कारण से उनके नाटक रंगमंच के प्रतिकूल लगते नहीं, मतलब कि प्रतिकूल लगते हैं, यानी अनुकूल नहीं लगते। इनके नाटकों में सज्जन, कल्याणी परिणय, ये सब नाटक हैं। करुण करुणालय हो गया, प्रायश्चित है, राजश्री है, विशाख है, अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी। ध्रुव स्वामिनी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। ध्रुव स्वामिनी पाश्चात्य शैली पर लिखित एक समस्या नाटक है, इसके बारे में विस्तार से हम बताएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक प्रकार से आपका नाटकों को लेकर कुछ चीज़ें हो गई। ठीक है, विषय वस्तु की दृष्टि से इस युग में पौराणिक, ऐतिहासिक, सामाजिक आदि अनेक प्रकार के नाटक लिखे गए हैं। सुदर्शन पांडे बेचन, मतलब सुदर्शन पांडे बेचन शर्मा उग्र, पंडित लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी, गोविंद बल्लभ पंत जी, उदय शंकर भट्ट जी, हरिकृष्ण प्रेमी जी, ये सब इस युग के अन्य नाटककार हैं। तो आप से यहाँ पर नाटककारों के बारे में पूछेगा कि भाई फलाने युग के नाटककार बताएं, तो आप बताएं सुदर्शन, पांडे बेचन शर्मा उग्र, लक्ष्मी नारायण मिश्रा, गोविंद बल्लभ पंत, उदय शंकर भट्ट और हरिकृष्ण प्रेमी, ये प्रसाद युग के नाटककार हैं। ठीक है, अब अगला हम समझते हैं प्रसादोत्तर, यानी प्रसाद युग के बाद में जो नाटक आए वो एक प्रकार से कैसे नाटक लिखे जा रहे थे। प्रसादोत्तर, चूंकि प्रसाद युग तक आते आते नाटक का पूरा विकास हो चुका था, अब नाटक में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रही थी, चाहे भाषा को लेकर के, चाहे एक प्रकार से नाटक की तत्वों को लेकर के हो, किसी प्रकार की कोई विशेषता, मतलब कोई विशेषता छूट नहीं रही थी। प्रसादोत्तर युगीन नाटक, प्रसाद युग के बाद नाट्य विधाओं का क्रमशः उत्तरोत्तर विकास हुआ। इस युग में के नाटककारों पर सा, इब्सन, मैटरलिंक, ये सब पाश्चात्य विद्वान हैं। इन नाटककारों का स्पष्ट प्रभाव देखा जा सकता है। सा, इब्सन, ठीक है, मैटरलिंक, ये सब जो है पश्चिम के विद्वान हैं। इनके नाटकों का प्रभाव या इनका प्रभाव भारतीय नाटककारों पर देखने को मिलता है हिंदी के। इस युग के नाटक समसामयिक जीवन पर, यानी कि जो करंट के मुद्दे होते थे उन पर आधारित थे, जो करंट के समस्याएं होती थी उन समस्याओं से अधिक जुड़े हुए हैं। नाटककारों ने समस्याओं में आत्मसा नाटककारों ने समस्याओं से आत्मसात किया, समस्याओं को समझा, समस्याओं को अपने ऊपर लेकर के देखा, उनका समाधान भी खोजने का प्रयत्न किया। पौराणिक और ऐतिहासिक नाटक सांस्कृतिक पुनरुत्थान के निमित्त लिखे गए। पौराणिक नाटककार अधिकांशतः भगवान राम एवं कृष्ण के चरित्र पर आधारित हैं। इसके तदंतर ऐतिहासिक नाटकों में प्रेम, विवाह, तलाक, दहेज, छुआछूत, इन तमाम प्रकार के मुद्दों पर एक प्रकार से नाटक लिखे गए। ठीक है, इस काल के नाटककारों में सर्वप्रथम गोविंद बल्लभ पंत जी का नाम आता है। पंत जी की अगर बात की जाए, सुमित्रानंद पंत नहीं, गोविंद बल्लभ पंत। पंत जी ने अपने नाटकों की रचना प्रसाद जी की भावभूमि पर संपन्न की। इनके लिखे नाटकों में कला के साथ साथ अभिनेता का प्राधान्य है, यानी नाटक में एक्टिंग और एक प्रकार से कला दोनों दिखाई पड़ती है। इनके नाटकों में कंजूस की खोपड़ी, बरमाला, राजमुकुट, अंगूर की बेटी, अंतःपुर का छिद्र, सिंदूर बिंदी, ययाति, ऐसे तमाम प्रकार के नाटक जो हैं ये लिखे गए किसके द्वारा? गोविंद बल्लभ पंत के नाटक हैं। तो प्रसादोत्तर युगीन नाटकों में गोविंद बल्लभ पंत जो हैं जबरदस्त नाटककार हैं, इनका नाम आप याद रखेंगे। इस युग के अन्य नाटककारों में सेठ गोविंद दास जी का नाम आता है, लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी का नाम आता है, पांडे बेचन शर्मा उग्र का नाम, उपेंद्र नाथ अश्क का नाम, बिंदा वृंदावन लाल वर्मा। वृंदावन लाल वर्मा की झांसी के रानी उपन्यास है जो कि आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ये भी नाटककार रहे हैं। लक्ष्मी नारायण मिश्रा के ऊपर इब्सन और सा का विशेष प्रभाव आपको दिखाई पड़ेगा। इन्होंने हिंदी नाट्य साहित्य में समस्या प्रधान नाटकों की श्रीवृद्धि करी, यानी कि शुरुआत समस्या प्रधान नाटक एक समस्या को उठा करके उस पर नाटक करते थे, उस समस्या का समाधान उस नाटक में बताते थे। ये एक प्रकार से लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी ने इब्सन और सा के प्रभाव से ऐसा किया। मिश्र जी के नाटकों में समाज के स्तंभ, सन्यासी, राक्षस का मंदिर, राजयोग, मुक्ति का रहस्य, गुड़िया का घर, नारद की बीड़ा, गरुड़ ध्वज, वत्सराज, वितस्ता की लहरें आदि विशेष रूप से ये सब नाटक जो हैं ये पंडित एक प्रकार से लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी के हैं जो कि उन्होंने लिखे। ठीक है, ये सब ध्यान रखिएगा, सभी को याद नहीं करना, एक आध दो रचनाओं का नाम आप ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। उदय शंकर भट्ट जी। उदय शंकर भट्ट बड़े विद्वान आदमी थे। इनके इन्होंने पौराणिक नाटकों की रचना एक प्रकार से की ही बहुत मात्रा में। इन नाटकों में इतिहास के साथ साथ कल्पना की समानता भी है, यानी ऐतिहासिक नाटकों में इतिहास के साथ साथ इमेजिनेशन भी आपको उसमें दिखेगी, यानी पूर्ण ऐतिहासिक नाटकों की रचना नहीं की है, इतिहास और कल्पना का मिश्रण है। ऐतिहासिक नाटकों में दाहर और विक्रमादित्य विशेष रूप से उल्लेखनीय है, जैसे उदय शंकर भट्ट के नाटकों में। अवा और सागर विजय उच्च कोटि के पौराणिक नाटक हैं इनके, उदय शंकर भट्ट जी के। इनके गीत नाट्यों में जो है मत्स्यगंधा, राधा, विश्वामित्र, कालिदास, मेघदूत, ये सब नाटक उदय शंकर भट्ट के बड़े फेमस नाटक हैं। प्रसादोत्तर नाटककारों में सेठ गोविंद दास अत्याधुनिक नाटककार हैं। इनके नाटकों में दुख क्यों, दलित कुसुम, हिंसा या अहिंसा, ये सब विशेष रूप से गो सेठ गोविंद बल दास के हैं नाटक, जो कि एक प्रकार से बड़े फेमस नाटककार हैं। ऐतिहासिक नाटककारों में वृंदावन लाल वर्मा का नाम विशेष रूप से यहाँ पर लिया जाता है। ऐतिहासिक नाटककार, ऐतिहासिक उपन्यासकार में एक प्रकार से वृंदावन लाल वर्मा नंबर एक पर हैं। इनके ऐतिहासिक नाटकों में हंस मयूर नाटक, झांसी की रानी, बीरबल, कश्मीर का कांटा, पूरब की ओर, फूलों की बोली, ये सब नाटक जो हैं ये एक प्रकार से इन्हीं के नाटक हैं पंडित वृंदावन मतलब सॉरी वृंदावन लाल वर्मा जी का, ठीक है। इसके बाद में अगले नाटककार हैं प्रसादोत्तर युग के, उनका नाम है उपेंद्र नाथ अस्क जी। उपेंद्र नाथ इनका पूरा नाम है और अस्क इनका उपनाम है। प्रसादोत्तर नाटककारों में अद्वितीय स्थान इनका रहा है। इनके नाटकों में जय पराजय नाटक किसका है? उपेंद्र नाथ अस्क का। स्वर्ग की झलक भी इन्हीं का नाटक है। कैद और उड़ान भी इन्हीं का नाटक है उपेंद्र नाथ अस्क का। छठा बेटा आदि आदि मार्ग, ये सब नाटक जो हैं ये सब उपेंद्र नाथ अस्क के नाटक हैं। तो ये सब प्रसादोत्तर युग के नाटक हैं, यानी प्रसाद युग के बाद 1936 के बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के नाटक। इसके बाद में आता है अगला युग, स्वतंत्रोत्तर hindi natak, यानी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जब भारत स्वतंत्र हो जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद जो नाटक लिखे गए वो नाटक इसमें रखे हैं। वर्तमान युग अति भौतिकतावादी, बुद्धिवादी और यथार्थवादी रहा है, यानी जो यथार्थ में चीज़ें हैं उसका उसको वैसे लिख दे, भौतिकवादी, बुद्धिवादी यानी तर्क शक्ति, इन सभी पर नाटक लिखे गए। इस युग में यौन कुंठा, संत्रास, भयावह भविष्य, धर्म के प्रति लगाव, विज्ञान के क्षेत्र में प्रगति आदि ने मानव जीवन को नाना प्रकार के, नाना माने कई प्रकार के भयाकुल कर दिया है। नाना प्रकार से, कई प्रकार से भयाकुल कर दिया मनुष्य को, मनुष्य सोचने पर मजबूर हो गया है। इसका परिणाम यह हुआ कि इस युग में नाटक चाहे वे ऐतिहासिक हों या पौराणिक हों या सामाजिक या धार्मिक, सभी समकालीन समस्याओं से आबद्ध हैं। इस युग के नाटक केवल काल्पनिक उड़ान ही नहीं भरते बल्कि यथार्थवाद की धरातल पर अपने आप को आसीन रखते हैं। जगदीश चंद्र माथुर, विष्णु प्रभाकर, मोहन राकेश, लक्ष्मीनारायण लाल, शंकर शेष, नरेश मेहता, विनोद रस्तोगी, सुरेंद्र वर्मा, मुद्रा राक्षस, रमेश बख्शी, मणि मधुकर, सुशील कुमार सिंह जी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, अमृत राय, मन्नू भंडारी, ये सब प्रमुख नाटककार हैं स्वतंत्रता के बाद के। मन्नू भंडारी बड़ी फेमस नाटककार रही हैं, ठीक है। अमृत राय, इनका नाम आप सभी लोग अगर ना जानते हो तो जान लीजिए, अमृत राय मुंशी प्रेमचंद जी के पुत्र हैं, ठीक है। तो इस युग के नाटककारों की अगर बात की तो इस युग के नाटक यथार्थवादी हैं। विषय वस्तु, शैली और रूप विधान की दृष्टि से नाटकों में क्रांतिकारी प्रगति की है। आज का नाटक पाश्चात्य शिल्प विधान को आत्मसात करने वाला नहीं है, बल्कि यथार्थ की कसौटी पर अपने को कसकर नवीनतम प्रयोग को लेकर के चलता है, यानी कि किसी का नकल नहीं करना है, जो अपने हिसाब से लिख पाएँ उसी पर फोकस करते हैं। hindi natak लंबी यात्रा के उपरांत अपने विकास के चरमोत्कर्ष पर है। आज का नाटक रंगमंचीय होने के साथ ही साहित्यिक भी है। आपको बता दूं कि दर्पण अनामिका, दिशांतर आदि नाट्य संस्थाएं नाट्य शिल्प में नूतन प्रयोग कर नाटक विधा को उत्तरोत्तर उत्कर्ष की ओर ले जा रही हैं। यानी लगातार नाटक का विकास हो रहा है और hindi natak अपने चरम पर है वर्तमान में। यानी हिंदी नाटकों में अब कोई बदलाव की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से आप लोगों ने हिंदी नाटक के बारे में विस्तार से जाना, ठीक है। बाकी जो क्लास होगी वो एकदम से आपकी क्लास होती रहेगी, ठीक है, तो उसके लिए आप तैयार रहिए। बाकी राजनीति शास्त्र या राजनीति विज्ञान का जो third chapter, sorry second chapter है, ये हो चुका है। थर्ड चैप्टर जल्द ही आपका आ जाएगा, इसके लिए आप तैयार रहिए, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।